हेलो मेरे प्यारे प्यारे सिस्टर, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपका भाई चंदन आपके बीच एक बार पुनः आ चुका है। चलिए पूरे डिटेल्स जानकारी, पूरे पोल खोल बातें करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप कल एग्जाम दिए थे 21 जनवरी 2022 के डेट में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश की तरफ से एएनएम की जो वैकेंसी आई थी उसका। चलिए आप एग्जाम दे दिए होंगे, आपके एग्जाम अच्छे गए होंगे और आपने जो मार्क्स हमें बताए हैं, क्वेश्चन का लेवल जो आपने बताया है उसके अकॉर्डिंग एएनएम की फाइनल कट ऑफ क्या होने वाली है, एएनएम की रिजल्ट कितने मार्कों पर आएंगे। सबसे पहले जो रिजल्ट आएंगे वो काउंसलिंग के लिए आएंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो कितने मार्क्स होने पर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भाग लेने का मौका मिलेंगे। साथ ही मेरे प्यारे सिस्टर, ये जो काउंसलिंग की प्रक्रिया होने वाली है, ये काउंसलिंग कब तक होंगे, इसके लिए कब रिजल्ट प्रकाशित किए जाएंगे, कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, कंप्लीट डिटेल्स जानकारी आपको इसी वीडियो में दूंगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। कट ऑफ की जानकारी देने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा, फिर आपको और डिटेल्स दिखाऊंगा। अगर चैनल पर पहली बार आई हो ना तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन करिए। डायरेक्ट आप अपने भाई चंदन से पूरे डिटेल्स में बात करिए, कोई डाउट हो, कोई मन में प्रश्न हो तो डायरेक्ट पूछ सकती हो। आपको एक नोटिस दिखाना चाहूँगा, ये नोटिस आपके पास पहले से होंगे, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश की तरफ से जो जारी किया गया था विज्ञापन। अब ये विज्ञापन देखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसके बाद आपके जो कट ऑफ जो हम दिखाएंगे काउंसलिंग के लिए वो कंप्लीट डिटेल्स पता चलेंगे। इसमें सबसे पहले आपको ये दिखाऊंगा, ये यहाँ पर एक चीज़ देख लीजिए, ये जो सीट डिटेल्स दिया हुआ है इसको गौर से देखेंगे। इसमें हर एक कैटेगरी का सीट डिटेल्स है। जैसे कि अगर जनरल की बात करेंगे तो जनरल के लिए three twenty four, तीन सौ चौबीस, ई डब्ल्यू एस के लिए एक सौ बीस, एस एस अनुसूचित जाति के लिए एस सी के लिए यहाँ पर बात करिएगा तो दो सौ चालीस, और अनुसूचित जनजाति के लिए बात करेंगे, सॉरी अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ चालीस है और अनुसूचित जाति के लिए वन नाइन्टी टू है, तो और इसके लिए अन्य पिछड़ा वर्ग तीन सौ चौबीस है। और टोटल की बात करोगी तो बारह सौ यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म बारह सौ सीटों के लिए लिए गए हैं। तो अब इसमें अगर काउंसलिंग की प्रक्रिया की बात करेंगे तो काउंसलिंग की प्रक्रिया कभी भी कम से कम आपको टू पॉइंट फाइव गुना कैंडिडेटों को बुलाए जाएंगे, ढाई गुना कैंडिडेटों को बुलाए जाएंगे। अब ढाई गुना कैंडिडेटों की यहाँ से बात करिएगा तो बारह सौ में ढाई से गुना कर दीजिए, जब बारह सौ में टू पॉइंट फाइव से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस दूनी कितना हो गया, पचास हो गया, और पच्चीस और पाँच यहाँ पर तीस, यानी कि बात करेंगे अगर तो टोटल यहाँ पर तीन हज़ार कैंडिडेटों को आप लोग को काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे। अब ये जो तीन हज़ार कैंडिडेटों को बुलाए जाएंगे तो इसी के आधार पर आप लोग को एनालिसिस करना होगा काउंसलिंग के लिए जो कट ऑफ तय होंगे वो चीज़। तो हम आपके पूरी कैलकुलेशन के अनुसार से बता रहा हूँ कट ऑफ की जानकारी। कट ऑफ से पहले एक चीज़ और आप यहाँ पर देख लीजिए तो और भी आपको क्लियर होंगे। अगर आप लोग सिलेक्शन प्रोसेस की देखिएगा तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ से आप लोग देख सकती हो। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका टोटल, तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपका टोटल जो मार्क है वो 100 एमसीक्यू था, यानी कि टोटल क्वेश्चन की संख्या 100 थे और इसमें 100 आपको मार्क मिलने हैं। और इसमें नो निगेटिव, निगेटिव मार्किंग की सुविधा नहीं थी, यानी आप गलत सलत कुछ भी बनाकर टोटल 100 बना लेना है, उसमें से कोई मार्किंग निगेटिव नहीं जाएंगे, जो बनाकर आएंगे सही पकड़ाएंगे उतना मार्क आप लोग को मिल जाएंगे। इसके आधार पर आप लोग एक ये भी बात सोच सकती हो कि जो कैंडिडेट यहाँ पर स्टूडेंट यहाँ पर एग्जामिनेशन में बैठे होंगे वो हंड्रेड का हंड्रेड तो अटैम्प्ट किए ही होंगे, क्योंकि निगेटिव तो है नहीं। अगर निगेटिव नहीं है उसमें तुक्का लगाए हैं तो कुछ ना कुछ तो सही जरूर होगा, इसलिए कट ऑफ पर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेंगे, कट ऑफ थोड़ा हाई जाने के चांसेज यहाँ से बनते हैं। और इसमें एक पॉइंट और यहाँ से आप लोग कवर करिएगा, जैसे कि सिलेक्शन प्रोसेस के लिए मिनिमम मार्क, मिनिमम मार्क यहाँ पर न्यूनतम उत्तीर्ण अंक यहाँ पर तय किया गया है, जैसे कि जनरल के लिए फोर्टी होना चाहिए, ई डब्ल्यू एस के लिए थर्टी सिक्स होना चाहिए, उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे तो ओ बी सी के लिए आपको पैंतीस होना चाहिए, एस सी के लिए यहाँ पर तीस होना चाहिए। इस तरह से यहाँ पर सारा मार्क यहाँ पर फिक्स किया गया, यानी कि इस न्यूनतम मार्क को आप लोग को पार करना होगा। होता क्या है कि कभी-कभी जब ए एन एम की एग्जामिनेशन होती है तो ए एन एम एक टेक्निकल पेपर हो जाते हैं जिनसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो न्यूनतम मार्क को कट ऑफ पार नहीं कर पाते हैं। अब जब न्यूनतम मार्क जो डिपार्टमेंट के थ्रू तय किया गया है उसको आप लोग टप उसको पार नहीं कर पाइएगा, उसे फॉलो नहीं कर पाएंगे, तो फिर जा कर के आप लोग को जो सिलेक्शन की प्रोसेस है उसमें भाग नहीं ले पाइएगा। तो इसलिए मिनिमम यहाँ पर मार्क आपको हम दिखा दें कि इतना मिनिमम आपके पास होना चाहिए। अब इसके एनालिसिस पर हम लोग फाइनल कट ऑफ की तरफ बढ़ते हैं। फाइनल फाइनल कट ऑफ की तरफ आप लोग बढ़ेंगे तो यहाँ से हर एक कैटेगरी का मैं एनालिसिस दिखा देता हूँ। सबसे पहले जनरल बहनों के लिए देखेंगे, जनरल सिस्टर के लिए देखेंगे तो यहाँ पर 56 मार्क्स आपके पास होना जरूरी है। चूँकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, पहले मैं बता चुका हूँ, इसलिए कट ऑफ पर थोड़ा सा इफेक्ट पड़ेंगे 56। और इसमें बात करिएगा कि ये कन्फर्म है फिफ्टी, 56 नहीं, छप्पन मार्क्स जो आप लोग देख पा रहे हो ये कन्फर्म नहीं है, ये एक अनुमानित कट ऑफ है। और इस कट ऑफ में आपको टू मार्क्स वैरी करेगा प्लस माइनस, यानी कि एक्स्ट्रा भी जा सकते हैं या उसके कम भी आ सकते हैं। जस्ट उसके अगर आप लोग बिलो आओगी तो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के जो भी कैंडिडेट हैं फिफ्टी टू बावन नंबर अगर आपके पास आ रहे हैं तो सुरक्षित रहिए, कोई परेशानी नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, बिल्कुल उससे बल्ले बल्ले बनाइए। आप लोग डॉक्यूमेंट तैयार रखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भाग लोगी। ओबीसी वाले, ओबीसी वाले खुश हो जाइए फोर्टी सिक्स पर, फोर्टी सिक्स मार्क्स आपके पास कम से कम होना चाहिए। और एससी की जो भी मेरी प्यारी सिस्टर है फोर्टी वन मार्क्स होना चाहिए। एसटी वाले ध्यान देंगे, एसटी की संख्या यहाँ पर जो देखेंगे तो सीट की संख्या तो ज़्यादा है एससी के कंपेयर में, लेकिन इसकी कट ऑफ जो है एससी से कम जाएंगे। तो एसटी के याद रखिएगा थर्टी एट अगर आपके मार्क्स आ जा रहे हैं तो आप लोग के सिलेक्शन यहाँ पर काउंसलिंग की जो प्रोसेस होता है उसमें आप लोग भाग ले पाओगे। तो आपको हम हर एक कैटेगरी के यहाँ पर कट ऑफ की प्रक्रिया दिखाए हैं, तो आप लोग परेशान मत होइए। डॉक्यूमेंट की प्रोसेस क्या होंगे मैं फुल डॉक्यूमेंट का वीडियो आपको देने वाला हूँ, आज शाम या कल मॉर्निंग तक दे दूंगा, इसलिए परेशान नहीं होना है। फिलहाल इस कट ऑफ के अकॉर्डिंग आप लोग थोड़ा सा एकदम व्यक्त करिए कि आपके रिजल्ट हो सकते हैं। मेरी प्यारी सिस्टर, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे ना तो चैनल को अब भी सब्सक्राइब करो, क्योंकि एएनएम से रिलेटेड नंबर वन चैनल है जिस पर आपको हर एक जानकारी हमेशा प्रोवाइड कराते रहते हैं। चलिए, अगर आपको और ज़रूरतें होंगी जिस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करिएगा, वहां पर भी अपने प्रश्न छोड़ सकती हो। और एएनएम के हर एक सब्जेक्ट की तैयारी के लिए क्लास ज्वाइन करें। पीडीएफ वन फरवरी से आपको हर एक आदमी के मोबाइल के व्हाट्सएप पर मिल जाएंगे। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।